वहीं गुरुग्राम में सीएम के आदेश के बाद प्रशासन एक्टिव मोड पर नजर आ रहा है। गुरुग्राम में हुक्का बार की चेकिंग होगी और वेस्ट जोन में जांच के लिए 6 टीमों का गठन। सरकार ने प्रदेश भर में हुक्का बार बैन कर दिए हैं। नशे को रोकने के लिए हरियाणा सरकार का फैसला। तो करनाल में जब साइक्लोथॉन यानी नशे के खिलाफ चलाई जा रही साइकिल रैली का समापन हुआ, मुख्यमंत्री की ओर से बड़ा ऐलान किया गया, हुक्का बार बंद किए जाने का ऐलान किया गया। ऐसे में गुरुग्राम में सीएम के आदेश और फैसले का असर नजर आ रहा है। प्रशासन एक्टिव मोड पर है, टीमों का गठन किया गया है। तो सरकार ने पूरे प्रदेश में हुक्का बार बैन कर दिए हैं। मुख्यमंत्री की ओर से ऐलान किया गया था। नशे को रोकने की दिशा में एक बड़ा कदम ये उठाया जा रहा है। तो जांच के लिए 6 टीमों का गठन किया गया है। ये बड़ी खबर आपको बता दें, हुक्का बार बैन किए जाने के बाद अब प्रशासन ने अपना काम शुरू कर दिया है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल की ओर से ऐलान किया गया था और ये ऐलान, ये आदेश, इसके बाद अब हुक्का बार की चेकिंग की जाएगी। चलिए हमारे विशेष संवाददाता गुलशन ग्रोवर फोन लाइन पर हैं। गुलशन, मुख्यमंत्री के आदेश के बाद अब प्रशासन एक्टिव मोड पर है, हुक्का बार की चेकिंग की जाएगी, टीमों का गठन, क्या जानकारी?
देखिए ज्योति, बिल्कुल गुरुग्राम नहीं बल्कि हरियाणा में नशे को मुक्त करने के लिए मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने साइक्लोथॉन यात्रा की शुरुआत की थी और इसी कड़ी में 25 सितंबर को जब करनाल में इसका समापन हुआ था तो उसके बाद मुख्यमंत्री की सोच थी कि पूरे हरियाणा को नशा मुक्त किया जाए और जो हुक्का बार पर अब पूरी तरह बैन लगाने का आदेश हरियाणा सरकार की तरफ से जारी किया गया है, क्योंकि गुरुग्राम एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर लगभग 270 पब और बार है और इन्हीं सभी पब और बार में जो हुक्का है वो स्पेशल तौर पर यहाँ पर सर्व किया जाता था। और अब मुख्यमंत्री ने तुरंत आबकारी विभाग को आदेश दिए हैं कि कहीं पर भी हुक्का जो बार है वो हुक्का जो है नहीं चलना चाहिए। और ऐसे में इसके लिए गुड़गांव में 2 जोन है, एक ईस्ट जोन है, एक वेस्ट जोन है।
हाँ
तो ईस्ट के लिए अलग से टीमें निर्धारित कर दी गई है और वेस्ट के लिए अलग से टीमें गठित कर दी गई हैं। अब ये तमाम टीमें पब और बार की चेकिंग करेंगी और जब जहां भी हुक्का बार चलता हुआ मिला तो उसके ऊपर कार्रवाई होगी। हालांकि एक्साइज डिपार्टमेंट की तरफ से सूचित सभी रेस्टोरेंट को भी, बार को भी और पब को भी कर दिया गया है, लेकिन उसके बावजूद भी हम लगातार देखते हैं कि ज्योति पब बार हो या रेस्टोरेंट, ये हुक्का चलाते हुए नहीं मानते हैं, क्योंकि हम कई बार आदेशों की अवहेलना करते हुए दिखाई देते हैं।
जी, जी, बिल्कुल
तो ऐसे में आप देखना होगा कि मुख्यमंत्री की जो ये सोच है कि हरियाणा को नशा मुक्त करने की, इस पर कितना कारगर साबित होते हैं, ये अधिकारी भी कितना
जी,
समझा पाते हैं इन पब बार और संचालकों को, देखना होगा।
बिल्कुल, कब तक असर दिखता है? बहुत शुक्रिया गुलशन, ये पूरी जानकारी आपने दी। तो हरियाणा को नशा मुक्त बनाने की दिशा में सीएम की ओर से आदेश दिए गए थे। अकेले गुरुग्राम की बात करें तो गुलशन भी आपको जानकारी दे रहे थे कि 270 पब और बार के हैं, अब सभी में चेकिंग की जाएगी, टीमों का गठन कर दिया गया है।